असलाम लेकुम प्यारी बच्चों यह क्लास है सेवंथ की स्पजेक्ट इंग्लिश हम जो चैप्टर पढ़ रहे थे उसका नाम था मैगबेथ यह हमने खतम किया अब आज हम इसके क्वेश्चन जो है लास्ट पे इसकी एक्जरसाइज जो हैं वो करेंगे मैंने कुछ कॉस्चन यहां पर लिखके रखें उनका आंसर जैसे पहला कुस्चन था हमारा इस वैसन का वो वाज मैगबेथ वो वाज मैगबेथ इसका अंसर हमने लिखा है मैगबेथ वाज जैनरल जैनरल और वाज मेंड थैन अप ग्लैम्स वी बिकेम था इंग व था किंग फॉफ श्कॉटलैंड आफर इंग गिलिंग दंकन मैगबेथ स्कॉटलैंड का बादिशा बन गया लेकिन पहले उस ने स्कॉटलैंड का बादिशा जो उस टाइम था इंग डंकन उसका नाम था तो पहले मैगबेथ ने उसका मार दिया और फिर उसकी जगा लेली खुद वहां का स्कॉटलैंड का बादिशा बन गया दूसरा सवाल है इसी लेसन का हमें What did the witches tell the Macbeth Macbeth को जो जादू करनिया जो दाइने मिली थी उन्होंने Macbeth से क्या कहा था यह हमने लेसन में पढ़ा है कि जो जादू करनिया Macbeth से मिली थी उन्होंने उसको कहा था कि आप बादशा बनोगे वो ही हमने इसका आंसर यहां लिखा है The witches tell Macbeth that he is going to become the king जादू करनियोंने Macbeth से कहा था Macbeth इस ड्रामा का इस प्ले का हीरो था और जादू करनिया जो उसको मिली थी उन्होंने उससे कहा था Macbeth से कि आप बादशा बनोगे आप Scotland के बादशा बनोगे इसका तीसरा question है How did Lady Macbeth come to know about the strange procession of eventus जो Lady Macbeth थी Macbeth की बीवी जो थी उसको यह पता कैसे चल गया कि आगे कुछ ऐसे हालात होने वाले हैं कुछ ऐसे वाकात हुए हैं कि उसका husband जो है जो Macbeth था वो बादशा बनने वाला था उसको इन सब चीजों का कैसे पता चल गया उसका जवाब हमने लिखा है लड़ी Macbeth ताम तो नो अबाउट स्ट्रेंज इवेंट्स लेटर रम हर हैस्बेंट इन वीच शी रेड इन काउंट अफर हैस्बेंट वीच्ट्री वीच्ट् Macbeth को पता चल गया Macbeth की बीवी को ये पता चल गया था कि एक खत के जरीए जो उसने खासिल किया जो उसके husband ने उसको बेजा था Macbeth ने उसको बेजा था उसने वो खत पड़ ले और उसी के जरीए उसको ये मालूम हुआ कि उसके Macbeth को कोई मिला है वो तीन जादू गरनिया मिली है उसको उन्होंने उसको ये कहा कि आप बादशा बनोगे इसलिए ऐसे ही वो उस खत के जरीए लाड़ी Macbeth को पता चला था आज हम यही दो तीन questions के करेंगे इनका यह answer आप उठाएंगे अपनी copy पे लिखोगे सब और इनको याद भी करोगे आज पस इतना ही